वेल्कम फ्रेंट्स आज मैं आपको जो रेसिपी दिखाने जा रही हूँ उसका नाम है चीज पटाटो क्रिस्पी उसको बनाने के लिए हमको इंग्रेंट्स चाहिए एक बड़ा सा आलू जिसको मैंने पहले से ही बॉयल करके रखा हुआ है क्यारट, चॉप्ड ओनियन, मींट लीप्स, कोरियांडर लीप्स, चीज, निम्बू, चीली फ्लेक्स जिसको की आप स्किप कर सकते हैं उसके बाद आपको चाहिए स्प्राउट, मैदा और कॉन्फ्लेक्स उसके साथ उसको चपटा बनाने के लिए आपको चाहिए चाट मसाला मैंने ओनियन, क्यारट और स्प्राउट को थोड़े टाइम के लिए ख्राय करने के लिए रखा हुआ है उसमें टेस्ट के लिए थोड़ा सा नमक डाल देते हैं इसको सिर्फ दो मिनिट के लिए आपको फ्राय करने ताकि ओनियन का जो स्मेयते हो चला जाए कि अभी मैंने एक बॉल में एक बॉयल्ड आलू को ले लिया है उसको मास करके उसमें बाकी इंग्रीडिंट्स और करेंगे कि अभी मैंने एक बॉका टूड़ा है झाल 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 मास करेंगे लिए बउने एक चाह कि पॉकाई कर दो कर दो अभी इसका छोटा छोटा बॉल बना के मैंने रख दिया है ताकि उसको बाद में इजे से कोटिंग दे सकूँ एक बॉल में थोड़ा सा मैदा लेकर उसको पानी और नमक मिला के एक बैक्टर प्रिप्यार करें कड़ाई में तेल डाल कर उसको गरम होने के लिए रख दें अभी हम लोग उस बॉल को मैदे के कोटिंग दे के कनफलोर में डाल के एक जगा रख लेंगे ताकि बाद में हम उसको डाल सके एक साथ अभी मैंने उस बॉल को रख दिया है और अभी मैं फ्राइ करने के लिए उसको तेल में डाल रही हैं हूं राउन होने तक इस तेल में रखेंगे लोग फ्लेम में इसको मैंने अभी टीसू पेपर के उपर निकल दिया है ताकि इसका जो एक्स्ट्रा ओइल है बो निकल जाए अभी तयार है आपका चीज पटाटो क्रिस्पी इसको अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब और कमेंट